नौलेज इनको के यूटूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि मैं देख रहा हूं कि आप लोग मेरे जो भी वीडियो मैंने डाले हुए हैं जो भी जानकारी मैं आप लोगों को सेयर कर रहा हूं उसको आप बहुत ही अच्छी तरीके से देख रहे हैं और अपने कमेंट्स को पास आउट कर रहे हैं ताकि मैं नई से नई जानकारी को तुरंत आपके सफास अपडेट कर तक हूं तो आज इसी जानकारी के तहत में आपको एक नई जानकारी जो अभी अभी फ्लैस हो रही है तो मैं एक बाद फिट से आपको सारा की एक नई जानका नारीक साथ उपस्कित हो रहा हूं तो आए बात करते हैं सहारा और सेवी की। जैसर आप जानने हैं कि सहारा और सेवी केस का जो भी हमारा इस समय चल रहा है और निवश्कों का पैसा उनको वापिस नहीं मिल बारा है तो अभी एक बड़ी ख़बर ये आ रही है कि जो इनका रियल इस्टेट को जो अलिगंज का पूर्थला में जो इनका ओफिस था रियल इस्टेट का उस पे रोक लगा दी गई है और दफतर को शील कर दिया गया है जैसा कि लोगों का कहना है कि सारा स्री ने जो अपनी कंपनी रियल इस्टेट में लोगों का पैसा लिया था मकान देने का या अपार्टमेंट्स देने का तो पैसा तो पूरा ले लिया गया है लेकिन उनको अभी तक कपजा नहीं दिया गया है लोगों का पैसा पूरी तरीके से जमा हो चुका है और उनको अपने कपजा नहीं मिला है तो इस कड़ी को देखते हुए जिला प्रशाचन जो लखनव का है तो उसने जो इनका जो अली गंज में का पूर्थला में जो आफिस है इनका उसको सील कर दिया है और आगे भी ये चर्चा हो रही है कि ये पैसा किस तरीके से लोगों के मिलेगा और जो अपने माकान के लिए यह जमीन के लिए या अपार्टमेंड के लिए तो सुब्रत रहे की मुसीबिते धुमिदी में बढ़ती ही जा रही है क्योंकि एक तो इन्वेस्टरों का पैसा वापिस नहीं मिलना है दूसरा आज जो जिस तरीके से प्रशाशन उनकी मलब उनकी जो भी मलब प्रोजेक्ट थे उन पे कारवाई शुरू कर रहा है और आज जो सत्य बड़ी में खबर जो ले के आए हुआ है कि जिसमें की उनके दफ्तर को सील कर दिया गया है जो अली गज में था और अब इससे भविस्ट में यह थोड़ा तैकर परना मुस्किल हो रहा है कि इन्वेस्टर ने जो अपने भविस्ट में का जो पैसा जो और लोगों को मानना है कि पैसा लोगों ने अपने समय पे सारा पैसा वहाँ पे जमा किया है लेकिन उनको एक तब्जा नहीं दिया जा रहा है और सारी चीजे अपने हिसाब से चल लाई है सारा उसेवी का ये मैटर 2012 से स्टार्ट हुआ था 2015 तक में बहुत सारे केस चले भी जिसमें की बहुत सारी चीजे तब्दीलिया हुई लेकिन आज भी ये case उसी तृरिके से चल लौफ़ जबकि सारा का कहिना है कि मैंने payment seven को कर दिया है लेकिन यहां सेवी का कहिना है कि अभी भी ओतना payment नहीं मिला है जितना कि मैंने बोला वा थाय्व है तो यहां पर बात ही आ रही है कि सारा से भी ने यहкие बोला कर हुआ है investor है उनको वो payment किया जा सके लेकिन यहाँ पे उनकी मुशिवितें टलने का नाम नहीं ले रही हैं और सुब्रत रहे जो हैं वो इन परेश्वानियों से बच नहीं पा रहे हैं कोई ना कोई एक नई चीज उनके लिए फिर से तैयार हो जाती है जबकि उनका कहिना है कि मैं जितनी जल्दी हो सकता हूँ मैं आप लोगों का payment करने की कोशिस कर रहा हूँ कि किसी तरीके से सारा जो शेवी का matter है वो खतम हो सके और मैं सभी के payment को कर सको लेकिन बात ये आ रही है कि जिस तरीके से ये गतिविधियां इस तरीके से चल रही है और आने वाले समय में जो चीजी हो रही है तो ये कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता है कि इन्वेस्टर का payment किस तरीके थे होगा लोगों ने अपनी गाड़ी कमाई चोटा चोटा पैसा जोड़के ये सोचा कि भई उसको वो पैसा एक समय के बाद मिलेगा तो उससे वो अपना कुछ काम करेगा या कहीं लगाएगा या कुछ भी अपना goals है उसको पूरे करेगा लेकिन यहाँ पे सारी चीजें उसकी खत अब इठाव सवाल है कि आने वाले समय में ये 2-3 मेने में किस तरीके से ये पेमिट को चालू करेंगे और किस तरीके से इन्मैश्टों को टाकर शुरू हम आस्जाना ना चौनलुका है पर इन्वेस्टरों का पैसा उनको देना सुरू करें ताकि जो एक उनकी चबी बनी हुई है तो वो चबी उसी तरीके से बरकरार रहे ताकि आले वाले भविश्च में जो सारा समू एक बहुत अच्छे गूप के रूप में जाना जाता था तो वो आज फिर से उसी तरह से व आले उसी तरीके से जिस तरीके से कभी ये पर्चम पर लहराया करता कि एक हर किसी की जुबा पे इसे नाम होता था है जो भी भी समय दिया है तो वो सकता है 2-3 महीनों के अंदर कोई नई चीज आती है ताड कि मैं इन्वेस्टर को या इंवेस्टर को उनके पेमेंंट किस तरीके से मिलेंगे तो अगर deedन आती है तो मैं आपके सामने एक बार उसको लेकर कि फिर से हाजिर होता हूं आज तक के लिए इतना ही बने रही है हमारे नौड़ेश इनकों की यूटुब चैनल पर दोस्तों धन्यवाद कर दिया है तो आने वाले समय में कितनी मुशीविते और बढ़ने वाली हैं तो यह आने वाले समय पर ही मालूम चलेगा और निवेशकों को जो उनका पेमिंट है वो किस तरी से मिलेगा अभी वी एक प्रस्ने चिन्न खड़ा हुआ है लेकिन जिस तरीके से न्यूस बगर आय पेपरों में इनका आया था कि उसमें कुछ समय तक हम लोगों को बूला गया है कि थोड़ा सा धैरा रखें आपके पेमिंट सुरच्छित हैं और जो भी आपके पेमिंट रहे हैं उसके भी कुछ आपको जो भी एक नॉमनल ब्याज होगा उसको लगा के आपका पेमिंट कि बात कोई ऐसा निड़ा निकल आता है जो की मलब हमारे जो भी इन्वेस्टर भाई हैं जो जो ने अपना पैसा इन्वेस्टर किया हुआ है सारा में उनके लिए एक अच्छी घवार आ सकती है कि किस तरीके से उनके पेमिंट जारी किये जाएंगे तो इसके लिए थोड़ा इस सुरू हो जाएं तो यह आने वारे समय में हम लोग को मालूम होगा कि अपने साथ है तो जीस तरीके से हमें नई फेशन मिलती है तो मैं आपके सामने इक भी फिर से उस नई फैसना स्वक्राइडumed करता हूं या मarnya हाजिर हुता हूं तब तक के लिए आप मेरे और को जानिवार